Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning all of you. मैं आपका हमारे चैनल Kautilya Study Zone में स्वागत करता हूं। हमने HARYANA GENERAL KNOWLEDGE की एक क्वेश्चन आंसर सीरीज जो स्टार्ट की थी, उसमें आज सीरीज नंबर दो हम लेकर आए हैं, जिसमें हम क्वेश्चन नंबर 51 टू 100 डिस्कस करेंगे। इसके अंदर हम ऐसे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और जो आने आपके आने वाले हर एग्जाम में महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर 51, हरियाणा राज्य का वन क्षेत्र कितना है? तो हमारे हरियाणा का वन क्षेत्र टोटल कितना हो जाएगा? 1559 वर्ग किलोमीटर। ये टोटल हमारा क्या हो जाएगा? वन क्षेत्र। इब्राहिम लोदी का मकबरा स्थित है। इब्राहिम लोदी का मकबरा कहाँ है? पानीपत में। कहाँ पे है? पानीपत में। राव तेज सिंह का तालाब, तेज सिंह का तालाब कहाँ है? रेवाड़ी में। राज्य में घंटेश्वर मंदिर, हरियाणा में घंटेश्वर मंदिर कहाँ है? ये भी रेवाड़ी में। हरियाणा के किस जिले में सर्वाधिक सरसों का उत्पादन है? किसका उत्पादन? सरसों का। तो सरसों का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? महेंद्रगढ़ में। इसके बाद हम बात करते हैं भिवानी टेक्सटाइल मिल की स्थापना। हरियाणा में भिवानी टेक्सटाइल जो मिल है उसकी स्थापना हुई थी 1937 में। हरियाणा के किस जिले में नाहर सिंह स्टेडियम, नाहर सिंह स्टेडियम जिसको हम मयूर स्टेडियम भी कहते हैं, वो कहाँ है? फरीदाबाद में। हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था? तो पहली बार हरियाणा में राष्ट्रपति शासन कब लगा? 1967 में। स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय ने हरियाणा राज्य के किस स्थान को अपना राजनीतिक और सामाजिक कार्य क्षेत्र, यानी लाला लाजपत राय जी ने राजनीतिक और सामाजिक कार्य क्षेत्र हरियाणा राज्य के किस स्थान को बनाया? तो किसको बनाया? हिसार को। महाभारत की रचना महर्षि वेदव्यास द्वारा हरियाणा के किस नगर में की गई थी? किस नगर में की गई थी? कुरुक्षेत्र में। इसके बाद हम बात करते हैं स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत हरियाणा के कौन से नगर शामिल किए गए हैं? तो स्मार्ट सिटी के अंतर्गत हरियाणा के नगर करनाल और फरीदाबाद को शामिल किया गया। 2016 में निवेशकों को आकर्षित करने के लिए हैपनिंग हरियाणा सम्मेलन।
हैपनिंग। हरियाणा सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? गुड़गांव में। पंचायत चुनाव में भाग लेने के लिए महिलाओं और अनुसूचित जाति प्रत्याशी के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या निर्धारित की गई है? किन के लिए? महिलाओं के लिए और अनुसूचित जाति के प्रत्याशी के लिए। तो उनके लिए कितनी है? आठवीं पास होना जरूरी है। इस राज्य में पंचायत चुनाव में प्रत्याशी के लिए घर में शौचालय अनिवार्य किए गए हैं। तो शौचालय कहाँ पर अनिवार्य किया गया है? अगर पंचायत का चुनाव आपको लड़ना तो हरियाणा में। हरियाणा में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। तो किसको नियुक्त किया गया है? साक्षी मलिक को। हरियाणा सरकार द्वारा ओलंपिक में अगर आप स्वर्ण पदक, रजत पदक और कांस्य पदक जीतते हैं तो उसके लिए राशि देने की घोषणा की गई है। स्वर्ण पदक के लिए छः करोड़, रजत पदक के लिए चार करोड़ और कांस्य पदक के लिए ढाई करोड़ रुपए आपको दिए जाएंगे। गौ संरक्षण और गौ संवर्धन कानून हाल ही में किस राज्य द्वारा पारित किया गया? तो हरियाणा द्वारा। हरियाणा में सामाजिक सुरक्षा योजनाओं की राशि बैंक खातों में जमा करवाने के लिए योजना को क्या नाम दिया गया है? उत्तर क्या होगा? थारी पेंशन थारे पास। सरकार द्वारा जा, जारी की गई योजनाएं स्कीम्स ऑफ हरियाणा गवर्नमेंट, कौन सी है ये? थारी पेंशन थारे पास। फिर हम बात करते हैं कि हरियाणा का कितना क्षेत्र, हरियाणा का कितना क्षेत्रफल एनसीआर के अंतर्गत आता है, नेशनल कैपिटल रीजन एनसीआर के अंतर्गत कितना आता है? 57%। हरियाणा का टोटल क्षेत्रफल का 57% किस में आता है? एनसीआर में। और एनसीआर में टोटल कितने जिले आते हैं हरियाणा के? 14। और टोटल एरिया कितना आ जाता है? अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर, और जिसमें हरियाणा के 14 डिस्ट्रिक्ट एनसीआर के अंदर आते हैं। हरियाणा का कौन सा शहर मिलेनियम सिटी कहलाता है? तो मिलेनियम सिटी कौन सा है? Gurgaon. Hindustan machine tools HMT कहाँ पर था? अब ये बंद हो गया, तो ये पहले कहाँ पर था? पिंजौर। पहले अम्बाला और अब पंचकुला जिले में। तो पिंजौर क्या था? पहले अम्बाला में था और अब ये वर्तमान में किस जिले में? पंचकुला जिले में। और एचएमटी कहाँ था? पिंजौर में। देश की पहली सीएनजी ट्रेन कहाँ से चली थी? तो पहली सीएनजी ट्रेन रेवाड़ी से। हरियाणा में पंच चुनाव लड़ने के लिए खर्च सीमा कितनी है? अगर पंच का चुनाव लड़ना है उसके लिए खर्च सीमा कितनी है? दस हज़ार रुपये। हीरो मोटर कॉर्प का कारखाना हरियाणा में कहाँ है? तो हीरो मोटर कॉर्प का कारखाना हरियाणा में कहाँ है? धारूहेड़ा, रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट के अंदर। हरियाणा में पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? यानी हरियाणा में पशुओं का तो सबसे बड़ा मेला कहाँ भरेगा? झज्जर जिले के जहाजगढ़ में। प्रसिद्ध हिंदू सम्राट हेमू कहाँ का रहने वाला था? प्रसिद्ध हिंदू सम्राट हेमू जिसने पंद्रह सौ छप्पन के अंदर पानीपत का दूसरा युद्ध में अकबर के साथ युद्ध किया। अकबर के साथ युद्ध किया था हेमू ने 1556 में, जिसमें अकबर की विजय हुई थी और हेमू हार गए थे। तो वो कहाँ के रहने वाले थे? रेवाड़ी के। इसके बाद हम बात करते हैं हरियाणा पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय, जो हाई कोर्ट है पंजाब और हरियाणा, वो जो पहले लाहौर उच्च न्यायालय के नाम से जाना जाता था, उसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई 1919 में इसकी स्थापना की गई। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय पहले लाहौर उच्च न्यायालय के नाम से जाना जाता था। इसे 21 मार्च 1919 को स्थापित किया गया था। उस अदालत के अधिकार क्षेत्र में पंजाब और दिल्ली को भी विभाजित किया गया था, यानी इसके कार्य क्षेत्र में पंजाब और दिल्ली भी आते थे। 1920 से 1943 तक अदालत को काशगर के चीन के वाणिज्य दूतावास जिले के उस हिस्से पर बाह्य क्षेत्रीय क्षेत्राधिकार से सम्मानित किया गया था, जिसे पहले चीन के लिए ब्रिटिश सुप्रीम कोर्ट के अधीन किया गया था। यह चीन में अतिरिक्त क्षेत्रीय अधिकारों की रिहाई के लिए एक ब्रिटिश चीनी संधि की पुष्टि पर समाप्त हो गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की आज़ादी के बाद शिमला के आधार पर पंजाब का एक अलग उच्च न्यायालय बनाया गया था। इसका भारतीय पंजाब, दिल्ली और अब हिमाचल प्रदेश और हरियाणा पर अधिकार क्षेत्र था। इसकी इस पे अधिकार क्षेत्र था जो भारत का पंजाब है, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा पर अधिकार क्षेत्र था। 17 जनवरी 1955 से अदालत को चंडीगढ़ में अपने वर्तमान स्थान पर ले जाया गया, जहाँ पे अब ये वर्तमान में है चंडीगढ़ में, वहाँ पे कब लाया गया इसको? 17 जनवरी 1955 को। 15 अगस्त 1948 को हिमाचल प्रदेश के निर्माण ने उस राज्य के लिए न्यायिक आयुक्त यानी उच्च न्यायालय के समान ही की एक अलग अदालत की स्थापना की और इस प्रकार पंजाब की अदालत का अधिकार क्षेत्र कम हो गया, क्योंकि हिमाचल के लिए अलग से न्यायिक आयुक्त बना दिए गए। दिल्ली उच्च न्यायालय अधिनियम 1966 के तहत केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के लिए अलग उच्च न्यायालय का गठन कर दिया गया। पंजाब उच्च न्यायालय के तीन न्यायाधीशों को दिल्ली उच्च न्यायालय में स्थानांतरित कर दिया गया। इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ को गठित किया गया था। किसको गठित किया गया इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ को? जो दिल्ली उच्च न्यायालय उसको। राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन ने एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से हरियाणा और संघ शासित प्रदेश चंडीगढ़ के गठन के लिए मार्ग प्रशस्त किया। उन संरचनाओं में पंजाब के उच्च न्यायालय का नाम बदलकर पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के रूप में किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से हरियाणा पंजाब से अलग हो गया, इसलिए जो पंजाब उच्च न्यायालय था उसी का नाम बदलकर पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय कर दिया गया। पंजाब के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पंजाब के उच्च न्यायालय के साथ आम उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बने। हालांकि उच्च न्यायालय की मुख्य सीट चंडीगढ़ में बनी रही। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से अपने वर्तमान रूप में संचालित किया जाता है। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से जो वर्तमान रूप में चल रहा है वही चल रहा है। इसके बाद हम बात करते हैं कि बड़खल झील, बड़खल झील कहाँ है? फरीदाबाद में। हरियाणा का कौन सा जिला कागज और प्लाईवुड, यानी कागज और प्लाईवुड उद्योग के लिए तो कौन सा जाना जाता है? यमुनानगर। ऐतिहासिक स्मारक राय मुकुंद दास का छत्ता, और इसी मुकुंद दास के छत्ते को ही क्या कहा जाता है? बीरबल का छत्ता। क्या कहा जाता है? इसका दूसरा नाम क्या है? बीरबल का छत्ता। तो ये कहाँ पे है? नारनौल में। नारनौल कहाँ है? महेंद्रगढ़ में। प्रसिद्ध कवि सूरदास का जन्म स्थान, तो ये क्या है? सीही, फरीदाबाद। सम्राट अशोक का टोपरा स्तंभ मूल रूप से हरियाणा के किस स्थान पे था? टोपरा स्तंभ ये कहाँ पे था मूल रूप से? अंबाला में। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की स्थापना किस वर्ष की गई? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में। कहाँ पे स्थापित किया गया? भिवानी में, जिसको हम क्या बोलते हैं? H B S E, Haryana board of school education, Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड। इसकी स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ उनहत्तर में। और कहाँ पे की गई? भिवानी में। हरियाणा का क्षेत्रफल देश के संपूर्ण क्षेत्रफल का कितना है? तो हमारे देश के जो संपूर्ण क्षेत्रफल है उसके मुकाबले हरियाणा का क्षेत्रफल कितना है? एक दशमलव तीन प्रतिशत। आकाशवाणी रोहतक की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ छिहत्तर में। हथनीकुंड बैराज हरियाणा के किस जिले में और किस नदी पे? तो हथनीकुंड बैराज जो है हरियाणा के जिले यमुनानगर में और यमुना नदी पर बनाया गया है। हरियाणा में मारुति कारें कहाँ बनती हैं? तो मारुति कारें हरियाणा में कहाँ बनती है? गुड़गांव में। महाभारत काल में हरियाणा किस नाम से जाना जाता? यानी जो महाभारत का काल था उस टाइम पे हरियाणा को किस नाम से जाना जाता था? बहुधान्य प्रदेश। किस नाम से जाना जाता था? बहुधान्य प्रदेश। हरियाणा में सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला, यानी सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला जिला कौन सा है? गुड़गांव। हरियाणा केसरी कौन कहलाता है? तो हरियाणा केसरी किनको कहा जाता है? पंडित नेकीराम शर्मा को। हरियाणा के पहले राज्यपाल, तो पहले राज्यपाल कौन थे हरियाणा के? धर्मवीर। हरियाणा की कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? पूरे भारत में जो प्रसिद्ध है कौन सी नस्ल की भैंस है? मुर्रा नस्ल की भैंसें प्रसिद्ध है।
इसके बाद हम बात करते हैं सिंधु सभ्यता का केंद्र बनवाली, ये किस जिले में? फतेहाबाद में। बनवाली किस जिले में पड़ेगा? फतेहाबाद में। बनावली को वनवाली भी कहा जाता है। यह फतेहाबाद शहर से लगभग 16 किलोमीटर दूर स्थित पुरातात्विक टीले का स्थान है। यह टीला लगभग 10 मीटर ऊंचा है और लगभग एक वर्ग मील क्षेत्र में फैला हुआ है। बनावली में की गई खुदाई से पूर्व हड़प्पा और हड़प्पा युग की अट्ठाईस ईस्वी पूर्व से तेईस ईस्वी पूर्व और तेईस ईस्वी पूर्व से अठारह सौ ईस्वी पूर्व काल की अमूल्य ऐतिहासिक जानकारियों के बारे में पता चला है। वहाँ पाए गए आभूषणों में गहने और देवी तथा देवताओं की मूर्तियाँ शामिल हैं, जो सोना, पीतल, तांबा और चांदी से बनाई गई है। उपकरणों और हथियारों को बनाने के लिए कारीगर तांबे और पीतल का इस्तेमाल करते थे। पक्षियों, फूलों, पेड़ों के बने कई चित्र और मूर्तियां भी वहाँ पे पाई गई है। प्राचीन काल में यहाँ एक पूरा शहर मौजूद था। यहाँ के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? कृषि। वे जौ, सरसों और तिल की खेती करते थे। उनकी कृषि का मुख्य औजार एक लकड़ी का हल था। लोग मिट्टी की ईंटों से बने घरों में रहते थे। उनके घरों में बैठक खाना, रसोई, भंडार कक्ष के साथ साथ चीनी मिट्टी के बर्तन, वाश बेसिन और जल निकासी व्यवस्था भी थी। घरों के पास अच्छी सड़कें और गलियां भी बनी हुई थी। इसके बाद हम बात करते हैं प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर। तो शीतला माता मंदिर कहाँ है? गुड़गांव में। विशाल हरियाणा पार्टी किसने बनाई थी? तो एक पार्टी किसने बनाई थी? राव वीरेंद्र सिंह ने। हरियाणा का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? हरियाणा का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? सिरसा। सिंधु सभ्यता का केंद्र मिथाथल, मिथाथल कहाँ पे है? भिवानी में। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो पहले मुख्यमंत्री कौन थे? पंडित भगवत दयाल शर्मा। थानेसर किस प्रसिद्ध राजा की राजधानी थी? थानेसर किसकी राजधानी थी? हर्षवर्धन की। तो आज हमने डिस्कस किया जो HARYANA GENERAL KNOWLEDGE की जो हम एक सीरीज लेकर आए थे, उसमें सीरीज नंबर टू में हमने क्वेश्चन नंबर 51 टू 100 डिस्कस किए। आज के लिए इतना ही। आगे हम सीरीज नंबर थ्री लेकर आएंगे, जिसमें हम क्वेश्चन नंबर 101 से 150 तक डिस्कस करेंगे। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.